हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे चैनल Kataria sisters में। आज इस वीडियो में हम off shoulder kurti बनाएंगे। शोल्डर पर हम डिज़ाइन बना रहे हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का वीडियो। सबसे पहले हमें अपनी कुर्ती की कटिंग करनी है। इसमें हमें शोल्डर और आर्म होल लेंथ किस तरह से लेनी है उसका थोड़ा ध्यान रखना है। यहाँ पे हम हमें आर्म होल लेंथ तीन इंच छोटी लेनी है क्योंकि हम इसे ऑफ शोल्डर बना रहे हैं। और जो आर्म होल की गोलाई की है वो डेढ़ इंच पर की है। आर्म होल की लेंथ जो हम पूरी लेंगे वो लेंगे six point five inches. Normal size से आधा इंच आर्म होल लेंथ छोटी ही लेनी है। और जो शोल्डर की लेंथ है वो भी नॉर्मल साइज़ में हम जितना भी डीप नेक में शोल्डर लेते हैं उससे हमें आधा इंच छोटा ही लेना है। इस साइज़ में हम लेते हैं छः इंच, तो यहाँ पे हमने लिया है five point five inches shoulder की लेंथ। उसके बाद हम नेक की कटिंग करेंगे। यहाँ से हम तीन इंच ऊपर की तरफ छोड़ते हुए नेक के लेंथ का निशान लगाएंगे जो कि फोर पॉइंट फाइव इंचेस है। यहाँ पे हमने बैक और फ्रंट दोनों पार्ट्स लिए हुए हैं। और अब इस निशान को हम इस यहाँ तक मिलाएंगे। इस तरह से बोट नेक की शेप देते हुए हम दोनों निशानों को मिलाकर इसे कट करेंगे। इस कुर्ती पर हम कप अटैच करेंगे तो उसका भी हम निशान लगा लेंगे। तीन इंच ऊपर की तरफ छोड़ते हुए हम लेंथ का निशान लगाएंगे। दस इंच पर हमें कप अटैच करने हैं। इस निशान को सीधा ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे जो हम कप लगाएंगे उसके जो बीच हमें गैप रखना है वो आधा इंच का रखेंगे। और यहाँ से भी हमें दस इंच पर निशान लगाना है। यहाँ पे भी आधा इंच का गैप ही रहेगा और कुल मिलाकर ये गैप एक इंच का बनेगा। उसके बाद हमें कुर्ती पर कप अटैच करने हैं। बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हमें कप का साइज़ नहीं पता, किस तरह से हमें कप चूज़ करने चाहिए। तो इसके ऊपर ही सभी तरह के साइज़ लिखे होते हैं। आप अपनी बस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग इसे चूज़ कर सकते हैं। और हमने देखिए कुर्ती पर कप अटैच कर लिए हैं। काफ़ी सारी वीडियोस में हमने बताया है कि इन्हें कैसे अटैच करना है, तो उनकी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। उसके बाद देखिए हमने स्लीव की भी कटिंग करके मोहरी वाली साइड से इसे मोड़ लिया है। यहाँ पे हमें तीन इंच पर निशान लगाना है। जितना ही छोटी हमें हमने आर्म होल की लेंथ ली थी तीन इंच, उतना ही हम यहाँ पे निशान लगाएंगे। अब यहाँ पे लगाना है हमें दस इंच पर निशान। दोनों निशानों को तिरछा मिला लेंगे।
निशान लगाने के बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। देखिए अब ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब राइट साइड हमें निशान लगाना है डेढ़ डेढ़ इंच के गैप पर। यहाँ पे हम लूप लगाएंगे। दूसरी तरफ भी हम डेढ़ इंच के गैप पर निशान लगा लेंगे। इसके बाद देखिए हमने ये मोटी डोरी बनाई है, आधा इंच इसकी चौड़ाई है। काफ़ी सिंपल है इसे बनाना। अब इसके हम छोटे छोटे पीसेस कट करेंगे। अब जो हमने निशान लगाए हैं उसके ऊपर हम लूप लगा लेंगे और जो लूप की बंद वाली साइड है उसे हमें अंदर की तरफ रखना है। ये लूप हम राइट साइड लगा रहे हैं। अब दूसरी तरफ भी इसी तरह से लूप लगा लेंगे। देखिए हमने सभी लूप लगा लिए हैं। अब हम हमने ये फैब्रिक लिया है, इस पर शोल्डर की चौड़ाई का निशान लगा लिया है जो कि छः इंच है। अंदर की तरफ दोनों की राइट साइड रहेगी। इसको हम निशानों पर अच्छे से मिला लेंगे और लगाएंगे इसके ऊपर सिलाई। लूप लगाते टाइम जो हमने सिलाई लगाई थी उसी सिलाई के ऊपर हमें ये सिलाई लगानी है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे। इसके बाद हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे। उसके बाद हम फैब्रिक को रॉन्ग साइड टर्न करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। देखिए हमारे लूप कुछ इस तरह से आएंगे।
उसके बाद हम स्लीव को आर्म होल के साथ अटैच करेंगे और नेक पर हमें तिरछी पट्टी कट करके लगानी है, लेकिन पहले हम आर्म होल के साथ स्लीव को अटैच करेंगे। देखिए इन दोनों को हम अच्छे से मिलाते हुए रॉन्ग साइड से सिलाई लगा लेंगे। पहले हम फ्रंट पार्ट की छटाई करेंगे और इस तरह से हम रॉन्ग साइड से लगाएंगे सिलाई। देखिए हमने इसे अटैच कर लिया है आर्म होल के साथ। अब दूसरी साइड से भी हम इसी तरह से स्लीव को आर्म होल के साथ अटैच करेंगे। देखिए फ्रंट पार्ट को हमने अच्छे से स्टिच कर लिया है। अब बैक पार्ट के जो शोल्डर और आर्म होल और जो हमारी स्लीव है उनको भी हम इसी तरह से अटैच कर लेंगे। उसके बाद नेक पर हम तिरछी पट्टी कट करके लगाएंगे। देखिए हमने एक इंच चौड़ी तिरछी पट्टी कट की है। आधा इंच पट्टी को बाहर की तरफ रखेंगे और बिल्कुल किनारे पर हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। ये कुछ इस तरह से आएगा सिलाई लगाने के बाद। यहाँ से भी हमें आधा इंच पट्टी छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कट करनी है। अब पट्टी को हम रॉन्ग साइड टर्न करेंगे। यहाँ से हम आधा इंच पट्टी को अंदर की तरफ मोड़ेंगे और जो हमारे ये जॉइंट है इसको अच्छे से पट्टी के अंदर दबा देंगे। देखिए हमने फ्रंट नेक पर पट्टी लगा ली है। बैक पार्ट पर भी हमें इसी तरह से पट्टी लगानी है। देखिए दोनों तरफ हमने पट्टी को अच्छे से लगा लिया है। अब जो हमने स्लीव पर लूप लगाए थे उस पर हम उसमें हमें डोरियाँ डालनी है। देखिए हमने ये बारीक डोरी बना ली है। इसका जो एंड है उस पर हम निडल की हेल्प से टाका लगा लेंगे। अब लूप में से डोरी को हम इजीली निकाल लेंगे।
एक तरफ से हमने डोरी को डाल दिया है, दूसरी तरफ भी हमें ऐसे ही डोरी को डालना है लूप में से। देखिए ये कुछ इस तरह से दिखेगा। उसके बाद जो हमारे डोरी के एंड्स है उस पर हम फैब्रिक टासल बनाकर लगा लेंगे। दूसरे शोल्डर पर भी हमें इसी तरह से डोरियाँ डालनी है। उसके बाद हम कुर्ती की फिटिंग करके चाक और बॉटम को फोल्ड कर लेंगे और हमारी कुर्ती बनके रेडी हो जाएगी। देखिए हमारी कुर्ती बनकर पूरी कंप्लीट हो गई है। पहनने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगी। इस डिज़ाइन को आप टॉप पर भी बना सकते हैं। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।